हेलो बच्चों कैसे हैं आप उम्मीद करते हूं आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे बच्चों आज समास पढ़ेंगे हम यानि की कमपाउंड बच्चों हमारे सामने वाक्य दिये गए हैं और कुछ रंगीन शब्द भी हैं उन पर ध्यान देंगे जिसे कौव वाक्य में कहा गया है घुड़े पर सवार राजा के राजकुमार ने सैना का पती के साथ युद के लिए भूमी में हार और जीत की परवाकिये बिना शुत्र भूमी में हार जीत की परवाकिये बिना श्ट्रुपर हल्मला बोल दिया और दूसरा वाक्य है वाक्यों में कुछ शब्दों को संग्शिप्त करके भी लिखा गया है जैसे की शब्दें राजा का कुमार यानि कि राजकुमार सैना का पती सैना पती युद के लिए भूमी यानि हुद युद्ध भूमी हार और जीत हार जीत खोड़े पर सवार घुर सवार तो बच्चों शब्दों के ये संख्षेप्त रूप समास के उधारन है अर्थात समास सितात परे है संख्षेप्त यानि कि छोटा जब दो या दो से अधिक शब्दों के मिल से एक नया शब्द बनाया जाता है तो इस शब्द रशना की विधी को समास किरते हैं आईए पढ़ें समस्त पद के बारे में समास रशना में दो शब्द यानि पद होते हैं जिनमें पहले शब्द को पूर्पद यानि पहला पद और दूसरे शब्द को उत्तर पद यानि दूसरा पद कहा जाता है इन दोनों के मेल से बना शब्द समस्त पद या सामासिक शब्द कहलाता है जैसे पूर पद है गुरू और उतर पद दक्षिना तो समस्त पद बड़ा गुरू दक्षिना आईए समास विग्रह भी जाने जब समासिक शब्द को फिर से पहले वाली अवस्था में अलग-अलग करके लिख दिया जाता है तो इस प्रक्रिया को समास विग्रह कहा जाता है जैसे समस्त पद है भरत वासी इसका समास विग्रह है भारत का वासी महराजा समस्त पद है तो महान है जो राजा ये इसका समास के भेद जान लेते हैं बच्चों अर्थ के अधार पर समास शे प्रकार के होते हैं पहला है बहुवरी समास अर्थ के अधार पर बच्चों समास शे प्रकार के होते हैं तत्पुरुष समास करमधारे समास द्विगु समास द्वधन समास अव्यवभावी समास और बहुवरी स अब हमें इन्हें एक-एक करके विस्तार से हम जालेंगे पहला है तत्पुरुष समास जिस समास में दूसरा पत प्रधान होता है और पहले खंड के विभक्ति चिनों यानि परशगों का लोब कर दिया जाता है उसे तत्पुरुष समास कहते हैं जिसे राजा का कुमार राज कुमार जेब के लिए खर्च यानि की कारक्चिन गायब जेब के लिए खर्च जेब खर्च तत्पुरुष समास के भेद जान देते हैं बच्चों विभक्तियों के नामों के अनुसार छे भेद ह के पहला है कर्ण तत्पुरुष इसमें कर्ण कारक की विभक्ति को का लोप हो जाता है यानि की को गायब हो जाएगी विभक्ति इसे माखन को चुराने वाला माखन चोर को विभक्ति गायब सब को प्रिय सर्व प्रिय स्वर्ग को प्राप स्वर्ग प्राप ग्रंत को रशने वाला ग्रन्थाकार समस्तपद बना इसका यश को प्राप ये बना यश्प्राप चुडिय को मारने वाला चुडिमा दूसरा है करन्तत पुरुश इसमें करन्ठ कराकी प्कुल भकती से का लोब हो है जैसे तुलसी द्वारा या से कृत तुलसी कृत मन से चाहा मन चाहा जन से रोगी जन रोगी अनभव से जन्य अनुभजन्य रिखा से अंकित रिखांकित मद से अंधा मदांध और अगला है संप्रदान तत्रोष इसमें संप्रदान के भक्ति के लिए का लोब पाया जाता है जैसे हवन के लिए सामगरी हवन सामगरी देश के लिए भक्ति देश भक्ति यक के लिए शाला यक शाला क्रडा के लिए शेत्र क्रडा शेत्र रहा के लिए खर्च रहा खर्च पाठ के लिए शाला पाठ शाला र रसोई के लिए घर रसोई घर गुरु के लिए दक्षना गुरु दक्षना और अगलाय चोथा अपादान तत्प्रुश इसमें अपादान कारा की भक्ति से का लोग पाया जाता है जैसे अकास से आईवानी अकास वानी भै से भीत भै भीत देश से निकाला देश निकाला पत से भ्रष्ट पत भ्रष्ट गुर्ण से हीन गुर्ण हीन रण से मुक्त रण मुक्त पाप से मुक्त पाप मुक्त जल से हीन जल हीन और अगलाय संबन तत्प्रुश इसमें संबंद कारा की भक्ती काके की कलो पाय जाता है जिसे मृक का शावक, मृक शावक राजा का महल, राज महल गंगा का जल, गंगा जल पवन का पुत्र, पवन पुत्र राम की कहानी, राम कहानी राजा की आग्या, राजा की आग्या, राजा आग्या देव का आले देवा ले देश की रक्षा देश रक्षा और अगला है अधिकरन तत्पुरुष बच्चों इसमें अधिकरन तत्पुष की भक्ती में पर का लूप पाया जाता है जैसे कि ग्राम में वास ग्राम वास कला में प्रवीन कला प्रिन शोक में मगने, शोक मगने, अपने में बीती, आप बीती, खोड़े पर सवार, घुर सवार, पुरुषों में उत्तम, पुरुषों तम, वन में वास, वन वास, दान में वीर, दान वीर, चलिए अगले समास की और बड़े, दूसरा समास है अव्यव भाव समास, बच्चों अव्यव भाव समाज का शाब्दिक अर्थ अव्यव हो जाना है इसे पहला खंड अव्यव प्रधान होता है अर्थात अव्यव होता है और समस्त पत से अव्यव का बोध होता है अव्यव भाव समाज में कुछ शब्द का लोप हो जाता है और उनकी बतले पहले अ आ जमा जन आ जन इसका समस्तपत अब विग्रह जन से नी जमा डर नी डर बिना डर के प्रती जमा पल प्रती पल यानी विग्रह हुआ हर पल यथा जमा शक्ती यथा शक्ती शक्ती के अनुसार अनुजमा रूप अनुरूप रूप के योग्य और तीसरा समास है कर्णधारे स जिसका पहला खाण विशेशन और दूसरा विशेशे हो अत्वा पहला खण उपमान और दूसरा उप में हो उसे एक करंध हरे समाँज कहा दें जैसे नील है जो कंठ नील कंट चंदर के समान मुख चंदर मुख पी यनि पीले हैं जो अमबर पितांबर महान है जो रानी महारानी आदा है जो मरा अद मरा देह रूपी लता देह लता परम है जो आनन परमानन म्रिक के समान नयन म्रिक नयन प्राणों के समान प्रिये प्राण प्रिये लाल है जो मरी लाल मरी चियोत्था समाज है हमारा दिगु समाज जहां पहला पत संख्या वाचक हो और समस्त पत समू वाचक हो उसे द्विगू समास केते हैं जैसे की विग्रह है चार आनों का समू इसका समस्त पत बना चवन्नी चार मासों का समू चौमासा, साथ दिनों का समू सप्ता, तिन रंगों का समू तिरंगा नव रत्नों का समाहार नव रत्न तीन भुजाओं का समू त्रिभुज दो पहरों का समू दो पहर और चार राहों का समू चोरहा पाच्वा समाज हैं द्वदन समाज जहां दोनपत प्रधान हो तथा और लगाने से विग्रे हो द्वदन समाज होता है जैसे कि सुख और दुख विग्र है तो समस्तपल बना सुख दुख, डाल और रोटी, दाल रोटी, देश और विदेश, देश विदेश, रात और दिन, रात दिन, राजा और रंग, राधा और कृष्ण, राधा कृष्ण, नर और नारी, नर नारी, खराया खोटा, खरा खो प्रधान ना होकर किसी तीसरे अर्थ की और संकेत करते हैं तथा यह तीसरा पद ही प्रधान होता है यानि कि किसका ज्यादा मान होता है तीसरे पद का तुम्हां बहुवरी समास होता है जैसे पितांबर पीला है अंबर जिसका अर्थात विश्णू की और इशारा है जिसका अर्थात शिव लंबोदर लंबा है उधर जिसका ऊधर यानि कि शूर्थात गनेश जी दशानन बैध्र यानन यानि मुक्जिस के किसके हैं दास्मुक रावन बैंविस्पधर बेश्क धारन करने वाला अर्थात साफ घंशाम धन के समांञ साम है जो पॉन चत्रभुज चार हैं भुजाएं जिसकी किसकी विश्णू जी की आईए इस पार्ट से संबंदिद महतपूर बिंदु जानने समस्त्पत के सभी पदों को अलग-अलग करने की प्रक्रिया समस्त्पत के सभी पदों को अलग-अलग करने की प्रक्रिया समस्त्पत के सभी पदों को अलग-अलग करने की प्रक्रिया समस्त्पत के सभी पदों को अलग-अलग करने की प्रक्रिया समस्त्पत के सभी पदों को पहला पत संख्यावाची होता है और बहुरी समाज में दोनों पदों के मिल से तीसरा अर्थ निकलता है वदन समाज में दो या अधेक शब्दों के जोड़े होते हैं और अव्यविभावी समाज का पहला पत अव्यव होता है तो उम्मीद करती हूं बच्चों आपको समाज अच्छे से समझ आया होगा आप जान गए होंगे इसके भेदों के बारे में भी हम इसका अभ्यास कारे आप सभी कीजिए कर दो कर दो कर दो